भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अपने बहत्तरवें जन्मदिवस पर देश को दिया आठ चीतों का उपहार। आजादी के पांच साल बाद यानी उन्नीस सौ बावन में देश में चीतों के विलुप्त होने का ऐलान किया गया। उसी वक्त सरकार ने चीतों के संरक्षण के लिए विशेष प्रयास करने शुरू किए, लेकिन आज करीब 70 साल बाद शनिवार 17 सितंबर को नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा ग्वालियर के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ दिया गया। नमस्कार, मेरा नाम आनंद मिश्रा है और आप देख रहे हैं Newsify. आइए जानते हैं उन्नीस सौ बावन के बाद दोबारा दो हज़ार बाईस में चीतों की भारत आने की पूरी कहानी। सबसे पहले उन्नीस सौ सत्तर के दशक में ईरान से एशियाई शेरों के बदले एशियाई चीतों को भारत लाने के लिए बातचीत शुरू की गई। ईरान में चीतों की कम आबादी और अफ्रीकी चीतों और ईरानी चीतों में समानता को देखते हुए तय किया गया कि अफ्रीकी चीतों को भारत लाया जाएगा, लेकिन किसी कारणवश उस समय यह प्रोजेक्ट बंद कर दिया गया। लेकिन फिर दोबारा दो हज़ार नौ में देश में चीतों को लाने की कोशिशें नए सिरे से शुरू हुई। इसके लिए African cheetah introduction project in India project शुरू किया गया। दो हज़ार दस से दो हज़ार बारह के दौरान देश के दस वन्य अभयारण्यों का सर्वेक्षण किया गया। इसके बाद मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क को चीतों के लिए चयनित किया गया। चीतों को भारत लाने में कितना खर्च आया? फरवरी दो हज़ार बाईस में सरकार ने लोकसभा में जानकारी दी कि चीता प्रोजेक्ट के लिए दो हज़ार इक्कीस बाईस से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक के लिए अड़तीस करोड़ सत्तर लाख रुपए का बजट आवंटित किया गया है। इन चीतों को इसी प्रोजेक्ट के तहत भारत लाया जा रहा है। चीतों के लिए कूनो नेशनल पार्क को ही क्यों चुना गया? कूनो नेशनल पार्क को करीब एक दशक पहले गिर के एशियाई शेरों को लाने के लिए तैयार किया गया था। हालांकि गिर से इन शेरों को कूनो नहीं लाया जा सका। स्थानांतरण की सारी तैयारियां यहां हुई थी। शेर के शिकार के लिए संभल, चीतल जैसे जानवरों को भी कूनो में स्थानांतरित कर दिया गया था। शेर के लिए की गई तैयारी अब चीतों के स्थानांतरण के वक्त काम आएगी। कूनो के अलावा सरकार ने मध्य प्रदेश के ही नौरादेही वन्य अभयारण्य, राजस्थान में भैंसरोडगढ़ वन जीव परिसर और शाहगढ़ में भी वैज्ञानिक आकलन कराया था। आकलन के बाद कूनो को चीतों के स्थानांतरण के लिए चुना गया। चीते कैसे भारत लाए गए? पांच मादा और तीन नर चीतों को लेकर विमान ने नामीबिया की राजधानी होसिया से उड़ान भरी। मॉडिफाइड बोइंग सेवन फोर सेवन विमान से लाए गए इन चीतों में रेडियो कॉलर लगे हुए हैं। नामीबिया से भारत लाने के लिए विमान में hundred fourteen centimetre by double one eight centimetre by eighty four centimetre माप वाले पिंजरे बनाए गए थे। करीब आठ हजार किलोमीटर की यात्रा करके ये चीते शनिवार सुबह ग्वालियर में उतरे।
ग्वालियर से इन्हें विशेष चिनकू हेलीकॉप्टर से मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क लाया गया। इन चीतों की क्या खासियत है? भारत पहुंचे आठ चीतों में तीन नर और पांच मादा चीते हैं। दो नर चीतों की उम्र साढ़े पांच साल है, दोनों भाई हैं, दोनों नामीबिया के निजी रिजर्व से लाए गए हैं। तीसरे नर चीते की उम्र साढ़े चार साल है, इसे एरिंडी प्राइवेट गेम रिजर्व से लाया गया है। पांच मादा चीतों में से एक दो एक साल, एक ढाई साल, एक तीन से चार साल और दो पाँच पाँच साल की हैं। भारत में इन्हें कैसे रखा जाएगा? कूनो पहुंचने के बाद ये चीते तीस दिन तक क्वारंटीन होंगे। इस दौरान इन्हें बाड़े के अंदर रखा जाएगा। बाड़े में उनके स्वास्थ्य और अन्य गतिविधियों पर नजर रखी जाएगी। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो तीस दिन बाद सभी चीतों को जंगल में छोड़ दिया जाएगा। क्या इसके बाद और भी चीते भारत लाए जाने हैं? अभी ये चीते नामीबिया से लाए गए। दक्षिण अफ्रीका से भी चीते लाने के लिए सरकार की बात लगभग पूरी हो चुकी है। जल्द ही यहां से भी चीते लाए जाएंगे। सरकार की योजना अगले पांच साल तक अफ्रीका के अलग-अलग देशों से चीते लाकर हिंदुस्तान में बसाने की है। दोस्तों, आपके लिए स्टोरी लिखी थी हमारे साथी Mohit ने, और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करते जाएं, जिससे जब भी हम कोई नई वीडियो लेकर आए तो आपको पहले ही पता चल जाया करे। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं किसी नए किस्से कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।